हे फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि डेयरी फार्म की जो जॉब थी, अगर वो जॉब आपको करनी है तो how to find a job, उस जॉब के लिए किस तरह से आप लोग अप्लाई करेंगे and how to get offer letter for employer, और ऑफर लेटर आ जाने के बाद किस तरह से आप वीजा प्रोसेस करेंगे, वो सभी चीजों के बारे में हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो बने रहिए इस वीडियो में, वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि मैं नहीं चाहता हूं कि आप कोई भी जो मेन पॉइंट है उसको आप मिस करें और उसकी वजह से आपकी वीजा डिक्लाइन हो जाए या फिर आपकी जॉब ऑफर ही ना आए। Let's go and start the video. देखो, New Zealand में है ना मिल्किंग और काव एंड एग्रीकल्चर का बहुत बड़ी इंडस्ट्री है। तो सबसे पहले तो आपको जॉब सर्च करनी आनी चाहिए। किस तरह से जॉब सर्च करते हैं उसके दो रास्ते हैं वैसे। एक तो है जो सीक करके जो वेबसाइट है वो भी मैं आपको कंप्यूटर में दिखाऊंगा, वो वेबसाइट के थ्रू कर सकते हो। दूसरा है वो आप इंडिविजुअली कर सकते हो। आप कोई भी फार्मर्स की जो वेबसाइट होती है उस वेबसाइट पर जाके डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हो। दूसरा जो रास्ता है वो ज़्यादा इफेक्टिव है, उसमें से रिस्पॉन्स जल्दी आ जाता है। सीक करके जो वेबसाइट है उसमें आपको जॉब्स ज्यादा मिलेगी, बट वो इतना इफेक्टिव नहीं होता है। यहाँ पर आपको एक चीज ध्यान में रखनी पड़ेगी, वो ये है कि अगर आपने एक या फिर दो जगह पे अप्लाई किया और दो तीन कंपनी में अप्लाई किया और उसके बाद आप सोचोगे कि मेरे तो ऑफर लेटर ही नहीं आ रहा है, मेरा तो इंटरव्यू नहीं आ रहा है, कुछ रिस्पॉन्स ही नहीं आ, नहीं आएगा। मैं यहाँ पर था फिर भी मैंने दो सौ दो सौ कंपनीज में अप्लाई किया था, तब जाके मेरी दो या तीन कंपनी में से इंटरव्यू आया था। तो इट्स हार्ड, क्योंकि ऐसे ही आपको कोई 35-40 लाख का पैकेज नहीं दे देगा, उसके लिए आपको बहुत ही हार्डवर्क करना पड़ेगा। Let's go and have a look. तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको गूगल में जाना है, वहां पर लिखना है सीक। सीक जो है वो New Zealand की बेस्ट वेबसाइट है, New Zealand और ऑस्ट्रेलिया दोनों में चलती है। तो आपको चेक करना है कि आप जो वेबसाइट सिलेक्ट कर रहे हो वो है न्यूजीलैंड नंबर वन एम्प्लॉयमेंट। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर जो आप देख रहे हो एंटर कीवर्ड, वहां पर लिखना है dairy farm. Dairy farm assistant है, डेयरी फार्म वर्कर है, मैनेजर है, बहुत सारी जॉब से आप कुछ भी सर्च कर सकते हो। मैं सर्च करता हूँ डेयरी फार्म वर्कर, यहाँ पे सिक के ऊपर मैंने अप्लाई कर दिया और यहाँ पर देखिए बहुत सारी जॉब्स यहाँ पे आ चुकी है। यहाँ पर आप अपने हिसाब से कुछ कोई भी जॉब में अप्लाई कर सकते हो। आपको ध्यान में ये रखना है कि आप जो सीवी एंड कवर लेटर डालने वाले हो वो New Zealand के स्टाइल में होना चाहिए। अब अगर आपको पता नहीं है कि सीवी किस तरह से बनाए या फिर कवर लेटर किस तरह से बनाए तो उसके ऊपर दूसरा वीडियोस मैं बनाने वाला हूँ रियली सून। इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करके रखना पड़ेगा और बेल आइकन भी दबाना पड़ेगा, क्योंकि जब भी मैं वीडियो डालूँ तो आपके ऊपर नोटिफिकेशन आ जाए और आपको पता चल जाए। उसके बारे में बाद में बात करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आते हैं डेयरी फार्म असिस्टेंट। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, डेयरी फार्म असिस्टेंट पे क्लिक करता हूँ और ये ओपन हो चुकी है डेयरी फार्म असिस्टेंट। तो देखो पहला जो हमारा पॉइंट था वो तो सबमिट हो चुका है, how to find a job. यहाँ पे हमने जॉब सर्च कर ली है। अभी दूसरा जो हमारा पॉइंट है वो ये है, दूसरा जो स्टेप है हमारा वो ये है कि अप्लाई कैसे करना है, तो पहले तो आपको यहाँ पर सब कुछ देखना है कि उन लोगों ने की क्या क्या रिक्वायरमेंट है, आपको क्या रिक्वायरमेंट है। और एक बात मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपको इंग्लिश नहीं आती है तो आपके सीवी में लिखो कि I am not fluent in English. अगर आपको इतनी अच्छी इंग्लिश नहीं आती है तो आपके जॉब मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। उसका रीज़न ये है कि कंपनी ये सोचेगी कि इसको इंग्लिश आती नहीं है, इसको अगर हम लोग कम भी पे करेंगे तो भी ये लोग जॉब लेने के लिए तैयार हो जाएगा। तो आपका पैकेज थोड़ा सा कम रहेगा, बट आपको जॉब मिलने के जो चांसेस होते हैं ना वो इंक्रीज हो जाते हैं। तो let's go and have a look. यहाँ पर उन लोगों ने लिखा है कि you need to consider your current CV, जो आपका रिज्यूमे है वो आपको डालना है, आपका जो रिसेंट रेफरेंस है वो डालना है। तो इसमें रेफरेंसेस में क्या होता है, एक रेफरेंस आपके फ्रेंड्स का डालना होता है, दूसरा जो आपका एम्प्लॉयर है उसका डालना पड़ता है। अगर आप जॉब नहीं कर रहे हो तो दोनों के दोनों ही आपके फ्रेंड्स के डाल दो और उसमें लिख दो कि ये मेरा पुराना मैनेजर है वगैरह वगैरह। तो वो दोस्त को बोल देना कि फोन आएगा तो देख लेना, तो इस तरह से हो जाएगा। उसके बाद ये क्रिमिनल चेक्स वगैरह तो वो लोग सब लोग करेंगे, हमें कुछ करने की जरूरत होती नहीं है। यहाँ पर देखिए सैलरी की जो यहाँ पे बात की है 6496 पर एनम, तो आपका जो पैकेज होगा वो होगा 64,000 या करीबन करीबन 65,000 होगा। और आपको जो काम करना है वो वीकली 35 से 50 आवर्स काम करना होता है। जो हमारा नेक्स्ट स्टेप है वो है हाउ टू अप्लाई। तो आपको यहाँ पर क्विक अप्लाई बटन पे ऊपर क्लिक करना है और आपको अपना खुद का ईमेल आईडी एंड पासवर्ड डाल के आपको इस पे ऊपर अकाउंट बनाना पड़ेगा। जैसे कि मेरा ऑलरेडी एक अकाउंट है तो फिर मैं इसे ट्राई करता हूँ। उसके बाद जो दूसरा स्टेप होगा वो ये होगा कि जैसे आप लॉगिन कर लोगे आपका सारी डिटेल्स मांगेंगे, पूरी डिटेल भर देना। उसके बाद वो मांगेंगे आपका रिज्यूम, यहाँ से आपका रिज्यूम आपको अपलोड कर देना है। और दूसरा जो यहाँ पर कवर लेटर डालना है, तो कवर लेटर अगर आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, बट अगर आप खुद बना सकते हो तो बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि cover letter is really good thing. आपको वो लोग पढ़ पाएंगे कि आप क्यों ये जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हो, आपको क्यों ये जॉब चाहिए, वो सब कवर लेटर के अंदर आपको लिखना पड़ेगा। उसके ऊपर वीडियो आने वाला है तो डोंट वरी अबाउट दैट. उसके बाद हम लोग करेंगे कंटिन्यू, ये मैंने कर दिया है कंटिन्यू। और यहाँ पे थोड़े से क्वेश्चन लोगों ने पूछे हैं। आप ये पहला question, do you have a current police check, तो आपके पास नहीं है तो मना कर दो, वो लोग खुद कर लेंगे। दूसरा जो यहाँ पर क्वेश्चन लोगों ने पूछा है वो है कि which of the following statement describe you, तो यहाँ पे डाल देना कि मुझे स्पॉन्सरशिप की जरूरत है, क्योंकि आपको स्पॉन्सरशिप की जरूरत पड़ेगी, डेफिनेटली आपको जरूरत पड़ेगी, यहाँ पे डाल दो। इंडिया में कई लोग ऐसे हैं जिसके पाँच पाँच साल, छह साल, दस दस साल का एक्सपीरियंस है, तो यहाँ पर आप डाल दो कि मोर देन फाइव इयर्स जो भी आपका एक्सपीरियंस है वो यहाँ पे डाल दो। मैं मोर देन फाइव इयर्स डाल रहा हूँ। Do you have current New Zealand driving licence, आप मना कर सकते हो, नहीं है तो कोई बात नहीं। Do you need to give a notice? No, I am ready to go. Are you willing to undergo pre employment medical check? Yes, कोई बात नहीं, कर देना, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है इससे। दूसरा जो स्टेप है वो आपको खुद भर देना है।
कंटिन्यू कर देना है। उसके बाद जाके यहाँ पर सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है और आपकी एप्लीकेशन है वो सबमिट हो चुकी है। अभी अभी ये जो एप्लीकेशन है वो जिस कंपनी ने यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट डाली थी उसके पास ऑलरेडी पहुंच चुकी है। तो ये तो हमारा हो गया सिक के थ्रू, सिक के थ्रू किस तरह से करते हैं। और हमारा जो दूसरा ऑप्शन है वो है डायरेक्टली आप गूगल करिए, गूगल में आप लिखिए dairy farm in NZ और इसमें से कुछ भी आप सिलेक्ट कर लीजिए। मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ, रायका आइलैंड जो फार्म है उसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। और कोई भी वेबसाइट होती है उसमें आप जब एंड में जाते हो या फिर कुछ डीप में जाते हो तो उसमें करियर का एक ऑप्शन होता है। तो इस वेबसाइट में भी वही ऑप्शन होगा कहीं ना कहीं। ये देखो यहाँ पर ऑप्शन है करियर का, मैंने क्लिक कर दिया है। करियर के अंदर हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं। यहाँ पर एक वैकेंसी अवेलेबल है, करंट वैकेंसी है डेयरी सपोर्ट असिस्टेंट मैनेजर। तो इस जॉब के लिए कैसे अप्लाई करोगे आप, यहाँ पे लिखा है जनरल करियर इंक्वायरीज, तो यहाँ पर आपका नाम, नंबर, ईमेल एड्रेस सब कुछ डाल दीजिए। और यहाँ पे लिखा है करंट वैकेंसी अप्लाई फॉर, तो इसमें डाल देना ये वाली डेयरी सपोर्ट असिस्टेंट जो है उसको कॉपी पेस्ट कर लूँगा मैं और यहाँ पे डाल दूंगा। और ये यहाँ पे डाल दिया मैंने। आपका मोबाइल नंबर डाल देना, यहाँ पर जो भी मैसेज है वो डाल देना, यहाँ पर आप चूज फाइल में सीवी डाल देना और यहाँ पर कवर लेटर करके सेंड कर देना। तो ये रहा हमारा दूसरा रास्ता जिससे आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हो और जॉब सर्च भी कर सकते हो। अभी आता है हमारा तीसरा स्टेप जो कि है how to get a job offer. अब होगा क्या कि जो आपने एप्लीकेशन जो बनाई है वो एप्लीकेशन जैसे कंपनी के पास जाएगी, कंपनी आपके सीवी को चेक करेगी, कवर लेटर को देखेगी और उसके बाद कंपनी को लगता है कि वो कंपनी आपको स्पॉन्सर करेगी और आप उसके लिए अच्छा काम करके देंगे, तो आपको इंटरव्यू के लिए आपको ईमेल आएगी, जूम इंटरव्यू होगा या फिर स्काइप इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू में कुछ इतने खास क्वेश्चन होते नहीं और उसमें भी अगर आपको इंग्लिश नहीं आती है, डोंट वरी, बोल दो कि मुझे इंग्लिश नहीं आती है, मेरे पास न्यूजीलैंड की फार्मिंग का एक्सपीरियंस नहीं है, तो आप मुझे ट्रेनिंग भी प्रोवाइड करना। तो वो लोग ट्रेनिंग भी प्रोवाइड करते हैं, ट्रेनिंग भी पेड ट्रेनिंग होगी, ऐसा नहीं है कि फ्री में आपको ट्रेनिंग करनी पड़ेगी। और अगर आप इंटरव्यू में पास हो जाते हो तो वो कंपनी आपका ऑफर लेटर प्रिपेयर करेगी, वो ऑफर लेटर आपको भेजेगी। अब यहाँ पे आता है चौथा स्टेप। इसमें क्या होता है कि कंपनी ने ऑलरेडी आपके नाम से इमिग्रेशन को लेटर भेज दिया है, तो इमिग्रेशन क्या करेगी कि आपके ईमेल पर एक दूसरा ईमेल भेजेगी, उसमें एक लिंक दी होगी और उसमें लिखा होगा कि आपका वर्क वीज़ा हमें अप्रूव करना है, तो आप अपना पासपोर्ट, पीसीसी, मेडिकल, जो जो डॉक्यूमेंट चाहिए वो सभी डॉक्यूमेंट इस लिंक पर अपलोड कर दो और उसके बाद 20 दिन में, 20 दिन से पहले पहले आपका जो वर्क वीज़ा है वो अप्रूवल हो जाएगा और आप न्यूजीलैंड में आ सकते हो। तो ये था हमारा पूरी process how to get job in dairy farm. अगर ये वीडियो आपने यहाँ तक देखा है उसका मतलब ये हुआ कि आपको ये पसंद आया है या तो फिर कुछ इंफॉर्मेटिव लगा है, तो लाइक करके जाना और मैं मिलता हूँ आपको दूसरे वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।